हेलो बेटा जी, कैसे हैं आप लोग? Welcome to eL Academy. My name is Manoj Rana. आज हम करने वाले हैं class 10 statistics exercise 14.1। तो बिना किसी चिट चैट के शुरू करते हैं।
इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको कोई ऐसा फार्मूला नहीं है जो पहले से लर्न करने की ज़रूरत है। मैं आपको साथ साथ में ही इसमें करवा दूंगा क्योंकि बहुत ही ईजी एक्सरसाइज होती है। इनफैक्ट पूरा चैप्टर ही बहुत ईजी होता है। साथ साथ में आप अगर फार्मूला जो है वो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। First question, survey was conducted by a group of students as a part of their environment awareness program in which they collected the following data regarding the number of plants in 20 houses in a locality. Find the mean number of plants per house. ठीक है जी, तो सबसे पहले हमें जो दिया हुआ है वो हम यहाँ पर नोट कर लेते हैं। हमें यहाँ पर दिया हुआ है नंबर ऑफ प्लांट्स। अब हम जो हमारे पास क्लास इंटरवल होते हैं उसके मिड पॉइंट निकालते हैं। जो मिड पॉइंट हैं उन्हें हम क्लास मार्क्स बोलते हैं। तो हमारे पास एक्स आई जो है वो आ जाएंगे। जो एक्स आई हैं वो हमारे पास आते कैसे हैं, जो भी आपके पास लोअर लिमिट और अपर लिमिट है दोनों को आप ऐड कीजिए और टू से डिवाइड कर दीजिए। तो यहाँ पर जो है वो आप देखेंगे कि आपके पास टू बाई टू यानी वन आ जाएगा। यहाँ पर two plus four six by two three आ जाएगा। और रेगुलर इंटरवल में एक फ़ायदा ये होता है कि अगर आपको यहाँ पता चल गया कि कितने का डिफरेंस आ रहा है, जैसे आप देख सकते हैं कि टू का डिफरेंस आ रहा है, तो यही डिफरेंस रहेगा। अब देखिए आप जैसे अगर फोर और सिक्स को ऐड करते हैं तो टेन आता है और टेन को अगर आप टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव आएगा। तो आपके पास हमेशा टू का डिफरेंस आएगा। तो आप सीधा सीधा भी यहाँ पर इस तरह से कर सकते हैं, नाइन, इलेवन एंड थर्टीन। अब जो देखने वाली चीज़ होती है वो ये होती है इसके बाद कि जो हमारे पास नंबर्स आए हैं क्या हम उनको डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हैं। मल्टीप्लाई तो हम सबको ही कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली मल्टीप्लाई का मतलब है कि क्या आपको उनकी टेबल्स आती हैं, क्या आप इजीली मल्टीप्लाई कर पाएंगे? नहीं तो हम कोई और मेथड देखेंगे। लेकिन अगर मल्टीप्लाई इजी है तो हमें वहाँ पर कोई मेथड देखने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हम एफ आई और एक्स आई को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर क्योंकि ये बहुत ईजी कैलकुलेशन है तो हम एफ आई एक्स आई ले लेते हैं। वन वन ज़ा वन, टू थ्री ज़ा सिक्स, फाइव वन ज़ा फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, और इस तरह से आपके पास सारे के सारे प्रोडक्ट आ गए। अब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आपने जो टोटलिंग करनी है वो आपने एक तो एफ आई की करनी होती है और एक एफ आई एक्स आई की करनी होती है। तो यहाँ पर जो है कई बार एफ आई का सम तो हमें वहाँ पर क्वेश्चन में ही दिया होता है, एक दो तीन एक चार पाँच नौ छः पंद्रह और पाँच बीस। मेरी जो हिंदी है उसमें कैलकुलेशन थोड़ी सी अच्छी है तो मैं हिंदी में रखूँगा, आपने वो one two three and one four करना है, आपकी मर्जी है। तो यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर ऐड करता हूँ तो मेरे पास ट्वेंटी आ जाता है। तो ये जो मेरे पास सम आया है ये है मेरा सिग्मा।
F I. Sigma F I को स्मॉल एन या कैपिटल एन से भी रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये हमारे पास ट्वेंटी आ गया। उसके बाद जो मुझे दूसरी चीज़ चाहिए होती है वो चाहिए होती है यहाँ पर एफ आई एक्स आई का सम। तो ये मेरे पास F I X I is equal to, यहाँ पर हम देखेंगे तो सात पाँच बारह और नौ इक्कीस और ग्यारह बत्तीस तीन तीन नौ नौ और सात सोलह, तो हमारे पास वन सिक्सटी टू आ गया। तो ये हमारे पास टोटल जो हमने ऐड किया है ये आ गया है। अब हमने क्या करना है, हमें पूछा गया है कि वहाँ पर mean number of plants per house कितने होंगे। तो now mean number of plants, mean number of plants जो हैं हमारे पास पर हाउस, वो सिंपल हमारे से जो पूछ रहा है वो है हमारे पास एक्स बार। तो ये एक्स बार जो है उसका फॉर्मूला अगर हम डायरेक्ट मेथड की बात करते हैं वो होता है sigma F I X I upon sigma F I. तो जो भी हमारा यहाँ पर ये सम आया है यानी 162, हम जस्ट 162 को डिवाइड कर देंगे 20 से और हमें कुछ भी नहीं करना है। और जब हम डिवाइड कर देंगे इसे तो आप देख ही सकते हैं कि हमारे पास जो है वो 8.1 आ जाएगा। तो ये 8.1 हमारा मीन हो गया जो प्लांट्स पर हाउस नंबर हमने निकालना है उसका। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आपको एक नया फार्मूला जो दे रहा है, अगर आपने पहले लर्न नहीं किया हुआ, जैसा कि मैंने आपको शुरू में कहा था कि आपको कोई ऐसा फार्मूला नहीं है जो लर्न करने की ज़रूरत है, तो वो जो फार्मूला है वो है आपका sigma F I X I upon sigma F I, और जो आपको मीन देता है। और जो मेथड हमने यूज़ किया है इसे बोलते हैं डायरेक्ट मेथड, क्योंकि इसमें हमने कोई भी इंटरमीडिएट वैल्यू नहीं ली है। सिंपल हमारे पास एफ आई जो है वो दिया हुआ था, क्लास इंटरवल जो है वो दिया हुआ था, हमने जस्ट जो हमारे पास क्लास इंटरवल थे उनके मिड पॉइंट लिए, और जो मिड पॉइंट थे यानी क्लास मार्क्स हमारे पास आए हैं उन क्लास मार्क्स को एफ आई के साथ में मल्टीप्लाई कर दिया, जो प्रोडक्ट्स हैं उनको हमने ऐड कर दिया, जो हमारे पास प्रोडक्ट्स का सम आया और जो एफ आई का सम आया दोनों को डिवाइड कर दिया। Question number two, consider the following distribution of daily wages of 50 workers of a factory. अब यहाँ पर जो है वो हमने जो निकालना है वो हमें बोला हुआ है find mean daily wages of the workers of the factory by using an appropriate method. ये जो है ये तो वो डेटा था जो हमारे को क्वेश्चन में दिया हुआ था। अब जो है वो हम क्लास मार्क्स निकाल लेंगे। क्लास मार्क्स हम जानते ही हैं, जो भी हमारे पास क्लास इंटरवल हैं उनके मिड पॉइंट्स होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो दोनों को अगर हम जोड़ें, यहाँ पर जो भी लोअर लिमिट और अपर लिमिट है और डिवाइड करें टू से, तो हमारे पास यहाँ पर हंड्रेड एंड टेन आ जाता है।
और ऐसा ही आप हर जगह कर सकते हैं। मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ कि हमारे पास क्या क्या आएगा। ये आ जाएगा, फिर आएगा 170 और यहाँ पर आएगा 190। अब, अब अगर हम देखें तो यहाँ पर हमारे पास जो नंबर्स हैं वो नंबर्स थोड़े से बड़े हैं। आ, ऐसा नहीं है कि हम इनको कैलकुलेट नहीं कर सकते। 19 का टेबल भी हमें पता है, सिक्स, सेवनटीन का टेबल भी पता है, 15 का भी पता है। तो हम चाहें तो यहाँ पर ये डायरेक्ट मेथड यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जब कभी भी ऐसे नंबर्स हमारे पास आ जाएं, यानी थोड़े से बड़े नंबर्स आ जाएं, तो ये मेथड ना यूज़ किया जाए। तो हम ऐसे में क्या कर सकते हैं, ऐसे में हम देखते हैं कि हमारे पास कितनी वहाँ पर ऑब्जर्वेशंस हैं। तो हम देखेंगे 1 2 3 4 5। और ध्यान रखना, आ, मैं एग्जैक्ट नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस की बात नहीं कर रहा जो यहाँ पर एफ आई के सम से आएंगी। मैं जस्ट यहाँ पर बता रहा हूँ आपको कि हमारे पास कितने इंटरवल्स के अंदर ऑब्जर्वेशंस हैं। तो हमारे पास सिर्फ 5 इंटरवल्स हैं। अगर ये ऑड नंबर है तो इसका एक मिड पॉइंट होता है। तो अगर मान लो हम 5 की बात करते हैं तो 5 का जो मिड होता है वो हमारे पास 3 होता है। अब अगर 3 होता है तो हमारी जो थर्ड ऑब्जर्वेशन है, हमारा जो थर्ड मिड पॉइंट है, इसे हम अज्यूम्ड मीन ले लेते हैं। अज्यूम्ड मीन का मतलब हम सिंपल उसको एक ए लेटर जो है वो दे देंगे यहाँ पर। अब इसे अगर हमने ए लेटर दे दिया तो अब इससे फ़ायदा क्या होगा। अब यहाँ और अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, अगर ऑड नंबर नहीं होता, इवन नंबर होता, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिंपल आप उसको डिवाइड कर देते। अगर हमारे पास जैसे 5 है तो 5 में तो हम जानते हैं कि जो मिड वैल्यू है वो 3 होती है। अगर 6 होता तो सिंपल आप उसे 2 से डिवाइड कीजिए तो 3 आ जाएगा, तो आपकी थर्ड वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट हमारे पास स्टेप है वो है हमने यहाँ पर डी आई निकालना है। और डी आई आता कैसे? डी आई आता है सिंपल, जो एक्स आई होता है उसमें से ए को माइनस कर दीजिए। तो हमारे पास जैसे 150 ए आ गया है तो हम हर एक किसी में से 150 माइनस करेंगे। तो यहाँ पर अगर 110 में से हम माइनस करेंगे तो हमारे पास माइनस फोर्टी आ जाएगा। यहाँ पर हम देखेंगे तो हमारे पास माइनस ट्वेंटी आ जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पास 20 आ जाएगा और यहाँ पर हम देखेंगे तो हमारे पास 40 आ जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास वैल्यूज़ आ गई। अब आप देखेंगे कि हमारे पास जो पहले वैल्यूज़ थी उनके कंपैरेटिवली यहाँ पर वैल्यूज़ जो हैं वो स्मॉलर आ गई हैं। और अभी भी अगर आप कंफर्टेबल नहीं होते तो एक और मेथड होता है वहाँ पर, लेकिन अभी हम उस वाले मेथड पे नहीं जाएंगे। अभी एक एक करके, क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन में हमने डायरेक्ट मेथड जो है वो समझा है। अब जो है वो मैं आपको सिंपल डी आई मेथड, जो हमारे लिए डेविएशन मेथड होता है, ये जो डेविएशन और स्टेप डेविएशन ये दो अलग अलग होते हैं। इस डेविएशन मेथड को अज्यूम्ड मीन मेथड भी कहते हैं। तो अभी हम सिर्फ अज्यूम्ड मीन मेथड कर रहे हैं, एक एक करके समझेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। याद रखना फर्स्ट वाला था डायरेक्ट मेथड, अब हम करने वाले हैं अज्यूम्ड मीन मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, जैसे डायरेक्ट मेथड में हमने एफ आई को एक्स आई से मल्टीप्लाई किया था, इसमें हम एफ आई को डी आई से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमारे पास एफ आई डी आई आएगा। ये हमारे पास डी आई है, ये हमारे पास एफ आई है, दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास माइनस फोर एटी आ गया। यहाँ पर फोर्टीन।
यहाँ पर हमारे पास ज़ीरो आएगा, यहाँ पर 120 आएगा और यहाँ पर हमारे पास 400 आएगा। अब आपने जो एफ आई डी है, डी आई आया है, जैसे आपने फर्स्ट मेथड में एफ आई एक्स आई को वहाँ पर ऐड किया था, अब आपने एफ आई डी आई को करना है, लेकिन आपको नेगेटिव साइंस जो हैं वो कंसिडर करने हैं, ये ध्यान रखना है। अब आप यहाँ पर देखेंगे तो आपके पास नेगेटिव सेवन सिक्सटी हैं और यहाँ पर अगर आप पॉजिटिव देखेंगे तो 520 हैं। दोनों के बीच में डिफरेंस जो है वो 240 है और नेगेटिव नंबर बड़ा होने के कारण आपके पास नेगेटिव 240 आएगा। तो अब यहाँ पर हमने जो करना है वो हमको एक चाहिए सम एफ आई, ये तो हमेशा ही चाहिए होता है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारे पास 26, 34, 40, 50, ये हमें यहाँ पर 50 दिया हुआ है। और ये अगर हम क्वेश्चन में देखें तो क्वेश्चन में भी उन्होंने बताया हुआ है कि 50 वर्कर्स ऑफ अ फैक्ट्री, तो 50 वर्कर्स अगर वहाँ पर दिए हुए हैं तो हमारे पास कैपिटल एन, स्मॉल एन या सिग्मा एफ आई जो है वो हमारा 50 आ जाता है। अब यहाँ पर हम एफ आई डी आई जो है वो कैलकुलेट कर ही चुके हैं, तो हमने यहाँ पर सिर्फ लिखना है F I D I is equal to minus two forty. बस इस मेथड में जो है वो माइनस और प्लस जो है वो हमने ध्यान रखने होते हैं, डायरेक्ट मेथड में नेगेटिव कुछ भी नहीं होता। अब यहाँ पर इतना करने के बाद हमारे पास क्या आएगा, अब जो भी उसने मांगा है हमसे वो है मीन डेली वेजेस। तो now mean daily wages of the workers, तो ऑफ द वर्कर्स। अब ये जो हमारे पास है ये आएगा एक्स बार से, और यहाँ पर हमारा एक्स बार का जो फार्मूला होता है अज्यूम्ड मीन मेथड में वो होता है A plus sigma F I D I upon sigma F I. तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पर हमारे पास सारी वैल्यूज़ जो हैं वो हम कैलकुलेट कर चुके हैं। ए की वैल्यू हमने 150 ली थी, ये हमारे पास 150 आ जाएगा। यहाँ पर हमारे पास माइनस टू फोर्टी था तो हम ये इस तरह से ले लेंगे, अपॉन हमारे पास 50 है तो ये आ जाएगा हमारे पास। तो अगर हम देखें तो हमारे पास 150 माइनस 4.8 आएगा, और अगर हम इनको माइनस करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा 145.2। और क्योंकि ये रुपीज़ में आंसर है तो हम यहाँ पर 0.20 लगा देंगे, लेकिन वो आंसर स्टेटमेंट में है। जब हम आंसर स्टेटमेंट वहाँ पर लिखेंगे तब हम वहाँ पर लिखेंगे mean daily wages of the workers is rupees one forty five point two zero. अभी के लिए आप यहाँ पर 145.2 भी लिख सकते हैं।
Question number three, the following distribution shows the daily pocket allowance of children of a locality. The mean pocket allowance is rupees eighteen. Find the missing frequency F. अब हम यहाँ पर देखेंगे जो हमारे पास क्लास मार्क्स आएंगे, जो हमारे पास मिड पॉइंट होते हैं, जो हमारे क्लास इंटरवल हैं उनके। तो 11 13 जिन्हें नहीं पता सिंपल इनको ऐड कीजिए, 2 से डिवाइड कर दीजिए, हमारे पास आ जाएगा 12, फिर आ जाएगा हमारे पास 14। और मैं ये सारे लिख रहा हूँ, आप देख ही सकते हैं कि दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड करके जो है वो कैसे आता है। हमेशा एक रेगुलर इंटरवल होता है, तो मैं सिंपल यहाँ पर 2 प्लस करता जाऊँगा और वो आंसर हमेशा मैच होगा अगर हमने क्लास इंटरवल जो हैं वो प्रॉपर लिए हुए हैं, और अगर वो नहीं है तो ऑब्वियस है फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हमारे पास ये आ जाएंगे जो क्लास मार्क्स हैं। अब अगर हम देखें तो यहाँ पर अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास नंबर्स जो हैं वो बड़े हो जाएंगे, प्रोडक्ट बड़े हो जाएंगे, तो उनको फिर ऐड करना, फिर आगे डिवाइड करना, वो सब कुछ हमारे लिए जो है वो प्रॉब्लम करेगा। तो हम क्या करते हैं यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7, हम देखते हैं हमारे इंटरवल जो है वो 7 है, तो 7 का अगर हम मिड पॉइंट देखें तो वो 4 हो जाता है। तो फोर्थ हमारी जो यहाँ पर क्लास मार्क है उसे हम अज्यूम्ड मीन ले लेते हैं। अब जो अज्यूम्ड मीन है इसमें अगर हम डी आई निकालें तो हमारा डी आई जो है वो आएगा एक्स आई माइनस ए से, यानी हमने ये सारे जो भी एक्स आई हैं उनमें से 18 को माइनस करना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास ये माइनस सिक्स आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा, यहाँ पर अगर हम देखें 0, यहाँ पर 2, फिर 4 और ये 6 आ जाएगा। अब आप देखिए कि क्या आप जो आपके पास डी आई आए हैं उन्हें आप एफ आई के साथ कंफर्टेबली मल्टीप्लाई कर सकते हैं, और क्या हमारे पास ऐसे नंबर आएंगे जिन्हें हम ऐड कर सकते हैं आराम से। तो हाँ, अगर हम देखते हैं तो हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो हम यहाँ पर एफ आई डी आई जो है ये प्रोडक्ट ले लेते हैं, तो हमारे पास यहाँ पर 42 आ गया, यहाँ पर हमारे पास 24 आ गया, माइनस एटीन, ज़ीरो क्योंकि ज़ीरो है, यहाँ पर हमारे पास टू एफ आ गया, यहाँ पर 20 और यहाँ पर हमारे पास 24। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारे पास नेगेटिव नंबर्स अगर हम देखते हैं तो नेगेटिव हमारे पास 84 हैं, और यहाँ पर अगर हम पॉजिटिव देखते हैं तो हमारे पास 44 हैं। तो हमारे पास जो यहाँ पर हैं वो हमारे 84 और ये 44, दोनों को अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास जो है वो 40 हो जाएगा नेगेटिव में। तो हम यहाँ पर माइनस फोर्टी ले लेंगे। ये जो थे ये तो हमारे कांस्टेंट जो है, कांस्टेंट्स हमारे को माइनस फोर्टी देंगे। अब हम देखते हैं वेरिएबल, जो वेरिएबल है हमारे पास वो प्लस टू एफ जो है वो हम अलग से लिख लेंगे, ये हमारे पास प्लस टू एफ आ जाएगा। अब ये जो है ये हमारे पास एफ आई डी आई आ गया, और एफ आई जो है वो हम जानते ही हैं, हम सीधा जैसे ऐड कर लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर और ये 44 जो है ये हमारे पास कांस्टेंट्स आ गए और साथ में एक हमारे पास जो है वो वेरिएबल एफ है यहाँ पर। अब जो है वो जस्ट हमने एक फार्मूला जो है वो यूज़ करना है, तो नाउ हमारे पास ये मीन पॉकेट अलाउंस का फार्मूला लगाएंगे, मीन पॉकेट अलाउंस। ये जो है ये हमारे को मीन एक्स बार देगा और एक्स बार जो है वो हमारा A plus sigma F I D I upon sigma F I होता है। अब यहाँ पर हमारे पास ए की वैल्यू 18 है, जो हमारे पास एफ आई डी आई है वो हम यहाँ पर निकाल ही चुके हैं, वो है हमारे पास minus forty plus two F और अपॉन जो हमारे पास फोर्टी फोर प्लस एफ है ये हम यहाँ पर लिख लेंगे इस तरह से। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन अगर हम देखें तो हमारे पास एक्स बार की वैल्यू उन्होंने दी हुई है, वो हमारे को उन्होंने 18 दी हुई है, तो यहाँ पर हम वो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन करके बता देंगे। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये हमारे पास एक्स बार जो है ये हमारे पास 18 है। अगर ये 18 है तो हम यहाँ पर, मुझे थोड़ा सा स्पेस चाहिए होगा तो मैं थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूँ, एक दो लाइंस मेरे ख्याल से काफ़ी रहेंगी। तो क्योंकि ये 18 है तो यहाँ पर हमारे पास ये 18 आ गया, यहाँ पर हमारे पास 18 ऑलरेडी है, प्लस जैसा है हमारे पास हम वैसे का वैसा लिख देते हैं 40 plus two F upon forty four plus F. ये 18 जब इधर आ जाएगा तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो इसका मतलब हमारे पास एक साइड जो है वो ज़ीरो हो जाएगी और दूसरी साइड हमारे पास minus forty plus two F आएगा और नीचे जो है वो हमारे पास फोर्टी फोर प्लस एफ आ जाएगा। ये जो है इसे अगर हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, तो हमारे पास न्यूमरेटर जो है वो minus forty plus two F is equal to zero बचेगा। एक साइड में हमारे पास जस्ट ज़ीरो और एक साइड में ये न्यूमरेटर। अब ये जो 40 है इसे हम दूसरी तरफ ले जाएंगे, तो हमारे पास अगर हम इसे दूसरी तरफ लेकर चले जाते हैं तो हमारे पास टू एफ की वैल्यू जो है वो 40 आ जाएगी, और अगर हम एफ की वैल्यू यहाँ पर निकालते हैं तो वो आ जाएगी 40 अपॉन टू यानी 20। तो ये हमारा आंसर होगा F is equal to 20।
Question number 4, 30 women were examined in a hospital by a doctor and the number of heartbeats per minute were recorded and summarized as follows. Find the mean heartbeats per minute for these women choosing a suitable method.
यहाँ पर जो हमारा सबसे पहला स्टेप रहता है वो होता है क्लास मार्क्स, तो हम क्लास मार्क्स निकालेंगे। यहाँ पर 65 और 68 इनको अगर हम ऐड करके 2 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास 66.5 आएगा।
उसके बाद इसे करेंगे तो 69.5 आएगा। और बेहतर रहता है कि आप इसका मिड पॉइंट जो है वो आराम से देख लें, वो आपको ज़्यादा इजीली समझ में आएगा। और अब आपने जस्ट वहाँ पर इसी ऑर्डर में आगे बढ़ना है। तो मैं आपको सीधा सीधा यहाँ पर बता रहा हूँ कि क्या क्या आएगा। ये आपके पास डिवाइड करके आप देखें या आप सीधा सीधा थ्री ऐड करते चले जाएं, दोनों सेम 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 से आएंगे। और यहाँ पर 81.5 आएगा और यहाँ 84.5 आएगा। ऐसा तब होता है जब हमारे क्लास इंटरवल जो हैं वो ऑर्डर में हो। अब अब अगर हम यहाँ पर डायरेक्ट मेथड देखें तो कोई सवाल ही नहीं, क्योंकि डायरेक्ट मेथड तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देगा हमें। तो हमें अज्यूम्ड मीन जो है वो निकालना है। अब यहाँ पर one two three four five six seven, seven class intervals हैं, तो सेवन का मिड जो है वो हमारा फोर होता है। तो वन टू थ्री फोर ये हमारे लिए अज्यूम्ड मीन हो गई। अब हम यहाँ पर डी निकालते हैं, तो डी आई जो है यानी डेविएशन जो है वो हमारे लिए क्या हो जाएगी, एक्स आई माइनस ए। अब एक्स आई माइनस ए अगर हम लेंगे तो यहाँ पर इसमें से हम ये जो है ये माइनस करेंगे। तो अगर मान लो हमारे पास 66 है, यहाँ पर ये 75 है, अगर हम दोनों को माइनस करते हैं तो हमारे पास आ जाता है 9, और क्योंकि हम 66 में से माइनस कर रहे हैं तो ऑब्वियस है माइनस नाइन आएगा। यहाँ पर हमारे पास माइनस सिक्स आएगा, यहाँ माइनस थ्री आएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ थ्री, यहाँ पर सिक्स और यहाँ पर नाइन। अब अगर हम देखें तो कैलकुलेशन इतनी ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं बची। अब हम यहाँ पर चाहें तो बहुत ईजीली इनको मल्टीप्लाई करके प्रोडक्ट ला सकते हैं और प्रोडक्ट को हम ऐड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक स्टेप और एक्स्ट्रा जाएं तो आप जा सकते हैं। मैं आपको क्योंकि ये वाला मेथड बता चुका हूँ तो एक नया मेथड आपको बता देता हूँ अब, जिसे हम बोलते हैं स्टेप डेविएशन मेथड। तो स्टेप डेविएशन मेथड में हमारे पास हम यू आई निकालते हैं, और यू आई कैसे निकलता है, जो भी आप डी आई निकाल चुके हैं उसके अपॉन में आपने एच रखना है। एच क्या होता है, क्लास साइज। क्लास साइज कितना है आपका, थ्री। तो ये आपके पास आ जाएगा माइनस थ्री, ये माइनस टू, ये minus one, zero, one, two, three. Generally statistics में या तो हम मीन मेथड के लिए डायरेक्ट मेथड अप्लाई करते हैं और नहीं तो सीधा हम इसे शॉर्टकट मेथड बोलते हैं, स्टेप डेविएशन मेथड जो होता है, सीधा स्टेप डेविएशन पे आ जाते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि हम डेविएशन मेथड यानी कि अज्यूम्ड मीन मेथड जो है उसे हम अप्लाई करें। अब ये जो है क्योंकि जब इजी करना है तो फिर सुपर इजी क्यों नहीं, अब नाइन से मल्टीप्लाई करना है तो थ्री से क्यों नहीं, तो एक छोटा सा स्टेप हमारे को काफ़ी ईजी वहाँ पर आउटपुट दे देगा। अब यहाँ पर अगर हम एफ आई यू आई देखें तो एफ आई यू आई टू थ्री ज़ा सिक्स, फोर टू ज़ा एट, थ्री वन ज़ा थ्री, ज़ीरो होने के कारण टेंशन ही नहीं, सेवन वन ज़ा सेवन, फोर टू ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स। हमारे पास आप जैसे मर्जी चाहें, मैं सीधा सीधा सा देख रहा हूँ कि सिक्स और एट माइनस में है, सिक्स और एट प्लस में है, ये कैंसिल हो रहे हैं, सेवन माइनस थ्री फोर होता है। तो अब हमें क्या क्या चाहिए, अब हमें यहाँ पर चाहिए एक तो जो हमारा एफ आई का सम है, तो एफ आई का सम जो है वो मैं हिंदी में सम कर लेता हूँ, आप इंग्लिश में कर लेना। दो चार छः तीन नौ आठ सत्रह सात चौबीस और छः तीस, तो ये हमारे पास थर्टी आ गए। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास जो है वो एफ आई यू आई जो है वो अगर हम देखेंगे तो हमारे पास सेवन माइनस थ्री सीधा सीधा फोर आ गया। अब ये दो चीज़ें अगर मिल गई तो हमारे लिए कोई प्रॉब्लम ही नहीं है मीन निकालने में। तो अब जो क्वेश्चन में बोला गया है वो क्या था हमारे लिए, mean heart beats per minute for these women. तो यहाँ पर अब वही निकालते हैं हम। Now mean heart beats per minute. अब मीन अगर हमने निकालना है तो एक्स बार का फॉर्मूला, एक्स बार का फॉर्मूला जो है, क्योंकि हम स्टेप डेविएशन मेथड ले रहे हैं तो होता है A plus sigma F I U I upon sigma F I multiplied by H. Values put करते हैं, ए की वैल्यू हम देख ही सकते हैं 75.5 है, एफ आई यू आई हमारे पास 4 आया है, जो हमारे पास सिग्मा एफ आई है वो हमारा 30 है, और मल्टीप्लाई हमने करना है क्लास साइज से जो हमारा 3 है। तो यहाँ पर हमारे पास इस तरह से ये आ जाएगा। अब अगर हम इसको देखें तो ये हमारे पास 0.4 देगा हमें, क्योंकि 3 और 30 आपस में कैंसिल होकर 10, और 4 अपॉन टेन जो है वो हमारे को पता है 0.4 होता है। तो हमारे लिए जो फाइनल आंसर है वो आ जाएगा 75.9। आप अगर आंसर स्टेटमेंट जो है वो देना चाहते हैं तो आंसर स्टेटमेंट यही होगी, mean heart beats per minute for these women is 75.9।
So friends, that's it for this video. If you want to know about our latest uploads, please subscribe the channel and press the bell icon, and please share the tutorial with your friends to help them. I will see you in the next video. Bye bye, take care.
Question number 5. In a retail market, fruit vendors were selling mangoes kept in packing boxes. These boxes contained varying number of mangoes. The following was the distribution of mangoes according to the number of boxes. Find mean number of mangoes kept in a packing box. Which method of finding the mean did you choose? अब इसे सॉल्व कैसे करेंगे उसकी बात। तो यहाँ पर इसे सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले अगर हम प्रॉब्लम देखें तो वो ये है कि हमारे क्लास इंटरवल्स जो हैं उनमें जो, अ, प्रीवियस हमारे पास क्लास इंटरवल है
उसका अपर लिमिट जो है, अब ये जो है ये उसकी अपर लिमिट है और जो भी हमारा करंट क्लास इंटरवल है उसकी लोअर लिमिट दोनों सेम नहीं है। तो ऐसे में क्या किया जाता है, ऐसे में इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है, अब अगर आप देखेंगे इन दोनों के बीच में डिफरेंस वन है और ये कांस्टेंट होना चाहिए, अगर ये नहीं होगा तो एक दूसरा मेथड यूज़ होता है, लेकिन अभी के लिए सिंपल हमारे पास यहाँ पर जो डिफरेंस है वो वन है और ये वन ही है हर जगह, तो इसका हाफ कर दीजिए तो हमारे पास पॉइंट फाइव आ जाएगा। जो पॉइंट फाइव आएगा वो आपने लोअर लिमिट में से माइनस करना है और अपर लिमिट में प्लस करना है। तो यहाँ पर आपके पास करेक्टेड क्लास इंटरवल आ जाते हैं। तो करेक्टेड सी आई मैं लिख देता हूँ क्लास इंटरवल, और अब जो है वो हमारे पास यहाँ पर हो जाएगा 49.5 क्योंकि 0.5 हमने माइनस करना है, और 52.5। अब जो हमारे पास ये अपर लिमिट आई है, ये अपर लिमिट ही आगे यहाँ पर जाएगी, और अगर आप देखें तो वैसे भी 53 में से 0.5 माइनस करेंगे तो यही आएगा। ये आपके पास 55.5, उसके बाद इसी तरीके से यहाँ पर जाएंगे हम 58.5 हो जाएगा, 58.5 टू 61.5, 61.5 टू 64.5। और जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है वो सेम ही रहता है हमेशा, यानी हमें क्लास मार्क्स जो हैं वो निकालने होते हैं, यानी इनका मिड पॉइंट। तो इन दोनों का अगर हम मिड पॉइंट देखेंगे तो दोनों को अगर हम ऐड करते हैं और टू से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास 51 आता है। यहाँ पर हम अगर करेंगे तो 54 आएगा, यहाँ पर हमारे पास 60 आ जाएगा, ये हमारे पास 63 आ जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास क्लास मार्क्स आ गए। क्लास मार्क्स आने के बाद हम देखते हैं कि हम कितनी बड़ी प्रॉब्लम में हैं। तो यहाँ पर अगर हम नंबर्स देखते हैं तो 51, 15, अगर हम मल्टीप्लाई करें तो ये तो बहुत बड़े-बड़े प्रोडक्ट आएंगे और बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। तो ऐसे में हम जो है वो एक स्टेप आगे बढ़ते हैं। एक स्टेप आगे बढ़ने के लिए हमें वहाँ पर डेविएशन जो है वो चाहिए, और डेविएशन के लिए अगर हम यहाँ देखें तो हमें यहाँ पर जो ऑब्जर्वेशन है, जो क्लास इंटरवल बेस्ड हैं, तो पांच क्लास इंटरवल हैं हमारे। तो फाइव इंटरवल होने के कारण जो मिड है, मिड का मतलब थर्ड, वो हम यहाँ पर अज्यूम्ड मीन ले लेते हैं। तो ये हमारा अज्यूम्ड मीन आ गया। अब हम यहाँ पर जो हमारा डेविएशन है वो देखते हैं। तो डी आई जो है वो हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो होता है एक्स आई माइनस ए। तो अगर 51 है तो 51 में से अगर 57 माइनस करेंगे तो माइनस सिक्स आएगा। यहाँ पर हमारे पास माइनस थ्री आएगा, ज़ीरो, थ्री एंड सिक्स। इस तरह से हमारे पास डी आई आ गए। लेकिन अभी भी अगर हम देखें तो हमारे पास ये नंबर्स भी इनके साथ मल्टीप्लाई होके हमें लग रहा है कि हाँ नहीं, अभी भी कुछ बड़े आएंगे यहाँ पर प्रोडक्ट। तो ठीक है, हम एक और एक्स्ट्रा स्टेप लेते हैं, और वो जो हमारे पास एक्स्ट्रा स्टेप है वो होता है यू आई।
यू आई में हम क्या करते हैं, जो हमारा डी आई आया है उसको डिवाइड कर देते हैं हम एच से। अब ये एच क्या होता है? एच होता है हमारा क्लास साइज़। अगर आप देखेंगे तो हमारा क्लास साइज़ यहाँ पर टू है और यहाँ पर जो करेक्टेड है वो हमारा थ्री है। तो मेन जो है वो हम करेक्टेड क्लास इंटरवल जो है उसका साइज़ देखेंगे। तो यहाँ पर थ्री होने के कारण हम इन सब नंबर्स को थ्री से डिवाइड करते जाएंगे। तो हमारे पास यहाँ पर minus two, minus one, zero, one और टू आ जाएंगे। और हमेशा आप याद रखें कि हमारे पास जब कभी भी हम करेक्टेड क्लास इंटरवल की बात करते हैं और वहाँ से यू आई निकालते हैं तो हमेशा कुछ ऐसा ही आएगा, यानी बीच में हमारे पास कहीं ना कहीं ज़ीरो होगा, उसके नीचे जो है वो वन टू थ्री फोर चलेगा और उसके ऊपर जो है वो माइनस वन माइनस टू चलेगा। अब अगर हम देखें तो हमारे नंबर्स जो हैं वो थोड़े से कंफर्टेबल हो गए हैं। अब हम आराम से इनको मल्टीप्लाई जो है वो कर सकते हैं। तो अब जो हमारा स्टेप होता है वो होता है एफ आई यू आई। अब ये हमने एफ आई यू आई जो निकालना है उसमें अगर हम देखेंगे तो ये हमारे पास माइनस थर्टी आ जाएगा, माइनस वन यहाँ पर माइनस हंड्रेड एंड टेन आ जाएगा, यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, वन को हंड्रेड एंड फिफ्टीन से करेंगे तो हंड्रेड एंड फिफ्टीन ही आएगा, और ट्वेंटी फाइव को अगर हम टू से करेंगे तो फिफ्टी आ जाएगा। तो हमारी जो यहाँ पर अगर हम देखें तो प्रोडक्ट काफ़ी कंफर्टेबली हमने निकाल ली है। अब अगर हम ऐड करें तो हमें क्या क्या ऐड करना होता है, एक तो हमने एफ आई जो है वो ऐड करने होते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो सिग्मा एफ आई ये कितना आ जाएगा, यहाँ पर अगर हम देखें तो ये twenty two three four seven eight ten और ये हमारे पास फोर, तो हमारे पास टोटल जो है ये फोर हंड्रेड आ गए। अब यहाँ पर उसके बाद हम देखते हैं हमने just F I U I जो है वो ऐड करना है हमारे पास sigma F I U I. इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास सिंपल ट्वेंटी फाइव आ जाएगा ये। अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमारे पास सिंपल पॉजिटिव फाइव आ जाता है। पॉजिटिव फाइव को फिफ्टी में ऐड करेंगे फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव में से थर्टी अगर माइनस करेंगे तो हमारे पास ट्वेंटी फाइव। ये मेरा मेथड है, आप चाहें तो पहले ये देख लीजिए कि ये वन फोर्टी नेगेटिव है और यहाँ पर हमारे पास वन सिक्सटी फाइव पॉजिटिव है। जैसे मर्जी करेंगे हमारे पास आएगा यही। अब जो है वो हमें चाहिए क्या, अब हमें चाहिए वहाँ पर मीन। तो जो भी हमारे पास मीन वैल्यू है, जो भी उसने वहाँ बोली हुई है, हमसे उसने मांगा था वहाँ पर मीन नंबर ऑफ मैंगोस, तो अब जो है वो हम वहाँ पर उसको मीन नंबर ऑफ मैंगोज दे देंगे। तो mean number of mangoes, mean number of mangoes के लिए हमारे पास स्टेप डेविएशन मेथड जो है वो हमें एक नया फॉर्मूला देता है, और वो क्या है, A plus sigma F I U I upon sigma F I into H.
तो जो हमारे पास डेविएशन मेथड होता है उसमें हम F I D I upon में एफ आई जो है वो तो लेते हैं, लेकिन यहाँ पर मल्टीप्लाइड में एच नहीं लेते। तो यहाँ पर अब ये मेथड थोड़ा सा अलग हो गया है। तो यहाँ पर अगर हम वैल्यू देखें तो ए हमारा 57 था, ये तो हमारे पास ऐसे का ऐसा ही आ जाएगा। जो हमारे पास एफ आई यू आई था वो हमारे पास 25 है। यहाँ पर डिवाइड हम करेंगे इसको एफ आई से, जो हमारा 400 है। जो हमारे पास करेक्टेड वहाँ पर क्लास इंटरवल है वो 3 है, तो ये हम यहाँ पर 3 लेंगे। ये हमारे पास आ जाएगा 75 अपॉन 400। जैसे मर्जी आपका, जैसे आप चाहें, आप चाहें तो यहाँ पर अगर ऊपर इसको कैंसिल करते हैं तो ये थ्री अपॉन सिक्सटीन आ जाता है। आपने डेसिमल्स में लेना है। डेसिमल में आपके पास जो है वो आएगा 0.1875। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमने क्या करना है, जो भी हमारे पास नंबर्स हैं वो 57 प्लस में 0.1875 है, तो हमारे पास जो है वो आ जाएगा 57.1875। अगर हम राउंड ऑफ इसको करना चाहें तो हम कर सकते हैं। अब अगर टू डेसिमल प्लेसेस की बात करें तो ये हमारे पास 57.19 आ जाएगा। तो ये जो है ये अगर अप्रॉक्सीमेटली हम देखेंगे तो 57.19 ये हमारा आंसर होगा।
Question number 6, the table below shows the daily expenditure on food of 25 households in a locality. Daily expenditure जो है वो दिया हुआ है, नंबर ऑफ हाउस होल्ड्स दिए हुए हैं और हमें बोला हुआ है find the mean daily expenditure on food by a suitable method. यहाँ पर हम एक्स आई निकाल लेंगे। एक्स आई हमारा मिड पॉइंट होता है, तो 100, 150 जो है उसे ऐड करके आप 2 से डिवाइड कीजिए, या फिर आप डायरेक्ट देखेंगे तो 125 आपको सामने ही नजर आएगा इसका मिड पॉइंट, और 175, 225, 275 और 325। अब अगर हम इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑब्वियस है नंबर्स काफ़ी बड़े आएंगे, और हम जो है वो statistics में बड़े नंबर्स से हमेशा बचने की कोशिश करते हैं, क्योंकि नंबर्स बहुत बड़े हो जाते हैं अगर हम इन्हें ऐसे ही let go करेंगे तो। तो हमारे पास 5 क्लास इंटरवल हैं, 5 क्लास इंटरवल हैं, तो सीधी सी बात है जो हमारा थर्ड होगा वो मिड पॉइंट होगा। ये हमारे पास अज्यूम्ड मीन आ गई। अब जो है वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि डेविएशन मेथड जो है उससे अच्छा होता है सीधा ही स्टेप डेविएशन मेथड ले लो। तो स्टेप डेविएशन मेथड में क्या करते हैं हम, हम यू आई निकालते हैं, और यू आई कैसे निकलता है, जो एक्स आई है X I minus A upon H से, यानी 125 में से 225 माइनस करो और डिवाइड कर दो उसको जो भी क्लास साइज है। क्लास साइज हमारा कितना है यहाँ पर 50। अब अगर 50 है तो हमारे पास यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो माइनस हंड्रेड अपॉन फिफ्टी कितना हो जाएगा, माइनस टू।
अगर 175 माइनस टू करेंगे तो माइनस फिफ्टी आएगा और 50 से डिवाइड करेंगे तो माइनस वन ज़ीरो और इसी तरीके से ये वन और टू आ जाएँगे। और ये हमारे लिए बहुत ईजी होता है याद रखना, क्यों? क्योंकि यू आई जो होता है वो हमेशा मिड में हमारे को ज़ीरो देगा, ऊपर हमेशा वो minus one minus two minus three इस तरह से देगा और नीचे वन टू थ्री देगा। तो इसीलिए हमारी जो कैलकुलेशन है वो बहुत ईजी हो जाती हैं यू आई वाले मेथड से। तो अब ये जो हमारा शॉर्टकट मेथड है उसमें हमारे को एफ आई यू आई चाहिए होता है। तो अब ज़रा यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये हमारे पास माइनस एट आ गया, यहाँ पर हमारे पास माइनस फाइव आ गया, ये ज़ीरो हो गया, ये हमारे पास टू आ गया और टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो फोर आ गया। तो हम देख सकते हैं ये हमारे पास सिक्स है, ऊपर अगर हम देखें तो माइनस थर्टीन है, तो हम सीधा सीधा देखेंगे माइनस सेवन आ जाएगा अगर हम इसे ऐड करते हैं तो। तो हमारे पास यहाँ पर जो है sigma F I, sigma F I जो है वो हमारे पास चार पाँच नौ इक्कीस और चार पच्चीस यानी ट्वेंटी फाइव आ गया। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हमारे पास एफ आई यू आई की वैल्यू माइनस सेवन आ जाएगी। अब, अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पर मीन डेली एक्सपेंडिचर। तो मीन डेली एक्सपेंडिचर जो है, नाउ मीन डेली एक्सपेंडिचर, इसके लिए हम मीन फार्मूला लगाएँगे। जो मीन फार्मूला है हमारा, जो शॉर्टकट मेथड वाला है, वो है हमारे पास A plus sigma F I U I upon sigma F I multiplied by H. A की वैल्यू हमारे पास 225 है, तो ये हमने 225 ले ली। इसमें हम जो हमारा माइनस सेवन है वो ऊपर ले लेते हैं, जो हमारे पास 25 है वो हमारा नीचे आ जाएगा। मल्टीप्लाई क्लास साइज से करना है जो कि हमारा 50 है। तो अगर हम देखें तो ये हमारा 2 से कैंसिल हो रहा है, 2 से कैंसिल हो गया, इससे अगर मान लो मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर्टीन हो जाएगा। और अगर 225 में से माइनस फोर्टीन करते हैं हम, 225 माइनस फोर्टीन, तो हमारे पास 211 आ जाता है। Question number 7, to find out the concentration of SO2 in the air in parts per million ppm, the data was collected for 30 localities in a certain city and is presented below. Data आप सामने देख ही सकते हैं, आपके पास टेबल है ही यहाँ पर। Find the mean concentration of SO2 in the air. XI ले लेते हैं, XI हमारे क्लास मार्क्स होते हैं, जो इन दोनों को प्लस करके डिवाइड अगर हम 2 से करेंगे तो आ जाएँगे। तो हमारे पास आ जाएगा 0.02, 0.06, 0.10, 0.14, 0.18, 0.22।
क्लियरली मल्टीप्लाई अगर हम करते हैं तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हमारे पास रिजल्ट्स आएंगे, तो हम नहीं करेंगे। अब हमारे पास फिर से वही दो मेथड आ गए हमारे पास, एक डी आई और एक यू आई। और मैंने हमेशा आपको कहा ही है कि अगर डायरेक्ट मेथड कंफर्टेबल नहीं है तो हमेशा सीधा सीधा यू आई पे जाओ। तो यू आई पे जाने के लिए हमें अज्यूम्ड मीन चाहिए। One two three four five six, six class intervals हैं, टू से डिवाइड आप करेंगे तो आपको थ्री मिल जाएगा। तो आपकी जो थर्ड ऑब्जर्वेशन यहाँ पर क्लास मार्क है ये आपका अज्यूम्ड मीन बन गया। अब अगर आप यू आई निकालेंगे तो यू आई आपके पास आ जाएगा यहाँ पर X I minus A upon जो भी आपके पास क्लास साइज होता है, क्लास साइज है आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। तो यहाँ पर जो है वो आप अगर माइनस करते हैं तो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो में से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू माइनस करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट आएगा। डिवाइड करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर से तो हमारे पास जो है वो आ जाएगा माइनस टू। माइनस क्यों? क्योंकि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू में से ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो हमने माइनस करना है। ये हमारे पास आ जाएगा माइनस वन, ये ज़ीरो। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आप ये कैलकुलेशन सब कुछ अगर ऑर्डर में है तो, तो ये वाली कैलकुलेशन जो है इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। सीधा सीधा जो आपके पास अज्यूम्ड मीन आती है उसके सामने आपके पास ज़ीरो आएगा, ऊपर minus one two minus three ऐसे ऐसे आएंगे और नीचे वन टू थ्री हो जाएंगे। अब यहाँ पर जो है वो, और कैलकुलेशन का ध्यान रखना, कई बार ये जो है ये सही ऑर्डर में नहीं दिए होते, तो इसको पहले चेक कर लेना। अगर ये दिए हुए हैं तो फिर आपके पास ये भी ऑर्डर में आते हैं और ये भी इसी ऑर्डर में आते हैं, फिर तो प्रॉब्लम ही नहीं होती। तो अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें चाहिए यहाँ पर शॉर्टकट मेथड में एफ आई यू आई, तो एफ आई यू आई को मल्टीप्लाई कर देते हैं। माइनस टू से अगर हम करें तो ये हमारे पास माइनस एट आ जाता है, ये हमारे पास माइनस नाइन आ जाएगा, ज़ीरो, यहाँ पर हमारे पास टू आ जाएगा, यहाँ पर एट आ जाएगा और यहाँ पर सिक्स आ जाएगा। तो आप देखेंगे कि आपके पास कितने ईजी नंबर्स आ गए। यहाँ से अगर हम देखते हैं या ये देखते हैं हम नंबर्स, तो ये थोड़े से हमारे को कॉम्प्लिकेटेड रिजल्ट देते और फिर उनको ऐड करना भी मुश्किल होता है, सब कुछ आपको आगे जाके कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में डाल देते। और ये जो नंबर्स हैं ये नंबर बहुत ईजी आ गए। तो अब हमने क्या करना है, अब हमने जस्ट यहाँ पर जो हमारे पास सिग्मा एफ आई है वो लेना है। तो हमारे पास हम देखेंगे नौ नौ अठारह चार बाईस और छः अट्ठाईस और तीस, तो हमारे पास यहाँ पर ये थर्टी आ गया। यहाँ पर अगर हम देखेंगे एफ आई यू आई, तो यहाँ पर हमारे पास माइनस सेवनटीन है और प्लस सिक्सटीन है, तो माइनस वन आ जाएगा हमारे पास। अब, अब जो है हमने जस्ट जो हमारे पास मीन का फॉर्मूला होता है वो मीन का फॉर्मूला लगाना है। शॉर्टकट मेथड में आपके पास मीन का फॉर्मूला, और आपको चाहिए क्या, आप सबसे पहले क्वेश्चन जो है वो क्वेश्चन में जो भी दिया हुआ है आपको, जैसे कि mean concentration of S O two दी हुई है वो आप ऊपर लिख लेंगे। तो now mean concentration of SO2, और उसके बाद आप यहाँ पर फॉर्मूला जो है वो लगा देंगे। तो फॉर्मूला जो है वो आपके पास एक्स बार, और एक्स बार में आपके पास यहाँ पर सीधा सीधा A plus sigma F I U I upon sigma F I multiplied by H ये आ जाएगा। ए आपको यहाँ पर मिला हुआ है 0.10, जो आपके पास एफ आई यू आई है वो आपका माइनस वन आया है, जो सिग्मा एफ आई है वो आपका 30 है, और जो आपके पास क्लास साइज़ है वो आप क्लास साइज़ किसी को भी माइनस करेंगे तो भी मिल जाएगा। अपर लिमिट में से लोअर लिमिट हमने माइनस करनी है, तो 0.04 ये आ गया आपके पास। अब अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास 0.04 को 30 से हमने डिवाइड करना है। अब यहाँ तो हमारे पास 0.10 ही रहेगा और इसे अगर हम सॉल्व कर देंगे तो हमारे पास यहाँ पर जो है वो 0.00 और हमारे पास जो है वो 1333 आएगा। तो हम सिर्फ 13 यहाँ पर लिख लेते हैं क्योंकि पहले से ये चार डेसिमल्स में है, इससे ज़्यादा हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। और 0.10 में से अगर हम इसे यहाँ पर माइनस करेंगे तो हमारे पास 0.09 और यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि 87 आ जाएगा। तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में लिख देता हूँ, ये, ये आ जाएगा हमारे पास 0.09 और 87। तो ये हमारी वहाँ पर जो मीन कॉन्सेंट्रेशन है SO2 की वो होगी। आप चाहें तो आंसर स्टेटमेंट जो है जिस भी यूनिट के अंदर ये हमारे को दिया हुआ है वही यूनिट यूज़ करके वहाँ पर आंसर स्टेटमेंट दे सकते हैं, यानी पीपीएम में। तो हमारे पास ये जो है ये मीन कंसंट्रेशन ऑफ SO2 इतने पीपीएम आ गई है। Question number 8, A class teacher has the following absentee record of 40 students of class for the whole term. Find the mean number of days a student was absent.
जो हमारे पास यहाँ पर एक्स आई है वो हम एक्स आई निकालेंगे। तो एक्स आई जो है वो हमारे क्लास मार्क्स होते हैं, दोनों को आप ऐड करेंगे, लोअर लिमिट और अपर लिमिट, और 2 से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा 3, इन दोनों को अगर आप करेंगे तो आपके पास आएगा 8, यहाँ पर आपके पास जो है वो आएगा 12, यहाँ पर इसी तरीके से आपके पास आएगा 17, यहाँ पर आपके पास 24 आ जाएगा, यहाँ पर हम देखेंगे तो 33 आ गया और यहाँ पर हमारे पास 39 आ जाएगा। क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ये जो क्लास इंटरवल्स हैं ये रेगुलर नहीं है, तो हमारे पास एक वे होता है जिसमें हम क्लास इंटरवल को रेगुलर करते हैं। उस वे में प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पर हमारे पास कई ऐसे हमारे पास एफ आई हैं, ऐसी फ्रीक्वेंसीज हैं जिन्हें अगर मान लो हम डिवाइड करेंगे क्लास साइज से तो वो हमें डेसिमल वैल्यूज़ दे देंगी। तो बजाय इसके कि वो उसको सिंप्लीफाई करें वो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देंगी। अब जो तीन मेथड हमारे पास हैं जिनमें से एक है डायरेक्ट, दूसरा है हमारे पास अज्यूम्ड मीन और तीसरा है हमारे पास शॉर्टकट।
उसमें शॉर्टकट मेथड तो यूज़ हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पर जो h है वो हम h की वैल्यू कौन सी लेंगे वो हम डिसाइड ही नहीं कर सकते, क्योंकि सब में h की वैल्यू हमारे पास अलग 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 होती जा रही है। तो ऐसे में शॉर्टकट मेथड को अपने दिमाग से निकाल लेते हैं। अब हमारे पास दो बचते हैं, वो है हमारे पास एक है डायरेक्ट मेथड और एक है हमारे पास assumed mean method. Assumed mean method जो है ऐसे में मैं वो भी रिकमेंड नहीं करूँगा। जब कभी भी आपके पास इस तरह का डेटा हो तो हमेशा डायरेक्ट मेथड, वो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल तो होगा, आपको कई जगह जो कैलकुलेशन है उसमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, लेकिन हमेशा अच्छा रहता है कि आप डायरेक्ट मेथड ही अप्लाई करें। तो यहाँ पर जो है वो आपके पास एफ आई एक्स आई आएगा सीधा सीधा। यहाँ पर अगर हम देखें तो सिंपल हमने मल्टीप्लाई करना है, मैं आपके सामने यहाँ पर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, आप साथ साथ में चाहें तो मल्टीप्लाई कर लीजिए, चाहें तो आप जस्ट देख लीजिए। ये हमारे पास इस तरह से ये आ जाएगा। अब जो है वो हम जैसे एफ आई और एफ आई एक्स आई का सम लेते हैं, बिल्कुल वैसे ही लेंगे। तो सिग्मा एफ आई जो है वो हमारे पास यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो 21, 32, 32 और 8, 40, तो 40 आ गया ये हमारे पास। यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो एफ आई एक्स आई ये हमारे पास 3 4 7 15 21 और 9 30 उनतालीस 3 6 14 22, यहाँ पर 28 और 18 हमारे पास 46 और 3। तो हम देख सकते हैं हमारे पास सम जो है वो 499 आ जाता है। अब जस्ट हमने वहाँ पर जो मीन है वो निकालना है और हमें वहाँ पर बोला हुआ है mean number of days a student was absent. तो सबसे पहले हम यहाँ पर मीन निकाल लेते हैं और उसके बाद हम स्टेटमेंट दे देंगे। मीन निकालने के लिए बहुत ही सिंपल सा हमारा जो डायरेक्ट फार्मूला होता है, यानी sigma F I X I divided by sigma F I, वो लेना है हमने। हमारे पास ये 499 है, डिवाइड हमने करना है इसको 40 से, और जब हम डिवाइड कर देते हैं तो हमारे पास आंसर जो है वो 12.475 आ जाता है। तो अगर आप चाहें तो राउंड ऑफ करके आप 48 कर दीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और अब जो है आपने आंसर स्टेटमेंट, क्योंकि आपने यहाँ पर लिखा नहीं है तो आंसर स्टेटमेंट दे देते हैं। तो hence the mean number of days a student was absent was absent is 12.475। तो ये हमारे पास फाइनल आंसर है।
Question number nine, the following table gives the literacy rate in percentage of 35 cities. Find the mean literacy rate. पहला स्टेप एक्स आई निकालेंगे हम। एक्स आई हमारा क्लास मार्क है, तो हम देख ही सकते हैं बहुत ही इजी डेटा है। अगर हम यहाँ पर क्लास मार्क निकालना चाहें तो 45 प्लस 55 अगर हम 2 से डिवाइड करेंगे तो 50 हमें दे देगा। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है काफ़ी क्वेश्चंस के अंदर कि अगर आप यहाँ पर प्लस और डिवाइड वाले चक्कर में नहीं पढ़ना चाहते तो सिंपल इसका मिड पॉइंट देख लीजिए, 45 और 55 का मिड जो है वो 50 होता है। और यहाँ पर जो है क्योंकि ये रेगुलर हैं तो मैं यहाँ पर 10 10 ऐड करता जाता हूँ, क्योंकि मेरा जो यहाँ पर क्लास साइज़ है वो 10 है, तो यहाँ पर ये अपने आप मैच होते चले जाएंगे। तो ये 80 आ जाएगा और ये 90 आ जाएगा। अगर फिर भी आपको हल्का सा भी डाउट हो तो हमेशा चेक करना अच्छा रहता है। ये हमारे पास इस तरह से आ जाएंगे। और डेटा इतना ईजी है कि अगर आप डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई करते हैं तो भी कोई ज़्यादा खतरनाक सम नहीं आने वाला आपके पास। लेकिन फिर भी जैसा कि हमसे कहा जाता है कि कभी भी अगर बड़े नंबर हैं तो हमेशा हमें वहाँ पर शॉर्टकट मेथड लेना है, तो वही लेते हैं। 1 2 3 4 5, 5 क्लास इंटरवल हैं, तो थर्ड हमारा जो यहाँ पर है ये अज्यूम्ड मीन देगा हमारे को क्लास मार्क। और अब जो हम यहाँ पर u निकालेंगे, u i is equal to वो हमारे पास X I minus A upon H होगा। तो 50 में से 70 माइनस करेंगे तो हमारे पास माइनस ट्वेंटी आएगा। माइनस ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे 10 से क्योंकि हमारा क्लास साइज 10 है, तो हमारे पास माइनस टू आएगा। और इसी तरीके से यहाँ पर माइनस वन ज़ीरो वन टू ये आ जाएंगे। और ये भी मैंने आपको कई बार बताया, जहाँ पर हमारा अज्यूम्ड मीन होता है वहाँ ज़ीरो आ जाता है, ऊपर minus one two minus three जैसे आएंगे, और नीचे जो है वो 1 2 3 हम ले सकते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा एफ आई यू आई होता है। एफ आई यू आई में हम यू आई को एफ आई से मल्टीप्लाई करते हैं, हमारे पास माइनस सिक्स आ जाएगा, यहाँ पर हमारे पास माइनस टेन आ जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, एट वन ज़ा एट एंड थ्री टू ज़ा सिक्स, तो minus sixteen plus fourteen minus two आ जाएगा। तो हम यहाँ पर देखते हैं हमारे पास सबसे पहले एफ आई, यहाँ पर तेरह ग्यारह चौबीस आठ बत्तीस और तीन पैंतीस, तो हमारे पास थर्टी फाइव यहाँ पर है। और यहाँ पर एफ आई यू आई जो है वो हम पहले से कैलकुलेट कर चुके हैं, माइनस टू आएगा हमारा। अब ये जो डेटा है इस डेटा को लेकर आगे बढ़ते हैं, हमारे पास जो मीन है वो निकालते हैं। नाउ जो हमारा मीन है उसके लिए फॉर्मूला है A plus sigma F I U I upon sigma F I multiplied by H. यहाँ पर ए की वैल्यू हमारी 70 है और प्लस हमारे पास यहाँ माइनस टू है, नीचे हमारे पास 35 है, और जो क्लास साइज़ है वो हम देख ही सकते हैं upper limit minus lower limit करके कि हमारे पास यहाँ पर 10 है। अब अगर हम चाहें तो ये देखेंगे कि 5 से कैंसिल कर दीजिए, 2 आ जाएगा, यहाँ 7 आ जाएगा, तो माइनस फोर अपॉन सेवन आ गया हमारे पास। अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आ जाता है यहाँ पर 70 माइनस zero point five seven one four.
69.42। लेकिन अगर आप एग्जैक्ट होना चाहते हैं तो यहाँ पर हमारे पास 8 है जिसे हम राउंड ऑफ करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर वैल्यू जो है वो हो जाएगी 69.43। तो ये ज़्यादा एक्यूरेट है बजाय इसके कि हम वहाँ पर 42 लिखें। अब यही हमने वहाँ पर आंसर स्टेटमेंट में देना है क्योंकि यहाँ पर कोई भी स्टेटमेंट हमने नहीं दी थी। तो हमारी जो मीन लिटरेसी रेट है, hence mean literacy rate for the given cities is 69.43%, क्योंकि परसेंट में ही हमारे को डेटा दिया हुआ है तो परसेंट में ही हमारा आंसर आएगा।
तो बस बेटा जी इस एक्सरसाइज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरा मेथड जो है वो पसंद आया हो तो please like share and subscribe.